हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त संदीप बागड़ी, आपका अपने यूट्यूब चैनल एस के बागड़ी सर में आपका स्वागत है। दोस्तों, लोक देवताओं की जो सीरीज हमने शुरू कर रखी है, लोक देवताओं की ये लास्ट वीडियो रहेगा लोक देवताओं के बारे में। बाकी हमने लोक देवता कर ली है, उसके बाद में ये लास्ट वीडियो है लोक देवताओं के बारे में। तो चैनल के साथ में बने रहिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल प्रेस भी करें ताकि आपको हर जीके की नई वीडियो आप, आपके पास जल्दी पहुँच जाए। दोस्तों, आज हम बात करेंगे वीर कल्ला जी के बारे में। वीर कल्ला जी कौन थे, वीर कल्ला जी के बारे में डिटेल से आपको बताने वाला हूँ। वीर कल्ला जी के बारे में। वीर कल्ला जी जन्म स्थान सामियाना गांव जोधपुर। ये राठौड़ वंश के वीर कल्ला जी राठौड़ थे। वंश इनका मेड़तिया राठौड़ था। पिता राव अचलजिया आस सिंह राठौड़, आस सिंह राठौड़ था। ये मीरा के क्या थे, भतीजे थे। वीर कल्ला जी वो मीरा के भतीजे थे। और मीरा कौन थी भाई? मीरा आप जानते हैं, मीरा का जन्म राव दूदा की पुत्री रतन सिंह की पुत्री राणा सांगा के पुत्र राजा भोज की पत्नी, तो भोजराज की पत्नी मीरा, जिसने दास दासी संप्रदाय चलाया था। और मीरा के भतीजा कौन था? वीर कल्ला जी था। इनके गुरु थे भैरवनाथ। इसके बाद में दोस्तों इसकी देखिए मान्यता, अगर वीर कल्ला जी की मान्यता देखा जाए तो इसे कहा जाता है शेष नाग का अवतार, चार हाथों का देवता, एक ऐसे लोक देवता जिन्हें चार हाथों का लोक देवता व शेषनाग का अवतार कहा जाता है। क्यों कहा जाता है दोस्तों, इसके बारे में एक मान्यता मिलती है। देखिए ज़रा, पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ ईस्वी में आपको याद होगा, अगर आपने मेवाड़ का इतिहास पढ़ा है तो मेवाड़ इतिहास में पंद्रह सौ छः सात अड़सठ सड़सठ अड़सठ ईस्वी में मेवाड़ का तीसरा शाखा होता है। मेवाड़ का कौन सा शाखा होता है? मेवाड़ का जब तीसरा शाखा होता है, उसी तीसरे शाखे के समय मेवाड़ के चित्तौड़गढ़ के राजा, चित्तौड़गढ़ के राजा थे उदय सिंह। चित्तौड़गढ़ का राजा कौन था इस समय? उदय सिंह था। और यहाँ आक्रमण कौन करता है? आक्रमण अकबर यहाँ पर आक्रमण करता है। तो उस समय उदय सिंह ने चित्तौड़गढ़ किले का भार अपने वीर सेनापति जयमल व फत्ता सिसोदिया को सौंपकर यहाँ उदयपुर, जो उदय सिंह था वो तो चला जाता है, गोगुंदा चला जाता है। और कहते हैं चित्तौड़गढ़ किले का भार जयमल व फत्ता के कंधों पर था। कहते हैं जयमल और फत्ता इतने वीर सैनिक थे, इतने वीर सैनिक कि इन जयमल व फत्ता ने कहते हैं जैसे चित्तौड़गढ़ पर अकबर का आक्रमण होता है, कहते तीन दिन तक जयमल और फत्ता ने अकबर की सेना को आगे नहीं बढ़ने दिया था। तो इसी समय कहते हैं जब अकबर को जयमल और फत्ता दो ही नाम सुनाई दे रहे हैं कि हर समय उनके सामने जयमल और फत्ता के नारे लग रहे हैं, तो कहते हैं यहाँ पर चित्तौड़गढ़ दुर्ग के पास में जैसे ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग हुआ आपका, चित्तौड़गढ़ दुर्ग के पास में यहाँ पर अकबर भी एक कहते हैं बड़ा सा टीला बनवाता है, दुर्ग बनवाता है एक। तो कहते हैं इस टीले पर जब खड़ा होकर चित्तौड़गढ़ दुर्ग के पास में खड़ा होकर अकबर अपने चित्तौड़गढ़ दुर्ग की तरफ देखता है, इसकी आबादी को देखता है, तो यहाँ पर कहते हैं जैसे दिन में जब दुर्ग युद्ध चल रहा था उस समय एक दुर्ग की दीवार है वो गिर चुकी थी। यहाँ पर जयमल और फत्ता रात के समय इस दुर्ग का निर्माण करवा, निर्माण कार्य करवा रहे थे। तो यहाँ पर अकबर देखता और ये कहता है कि रात को ये लोग कौन है, ये क्या कर रहे हैं। तो उनके सैनिकों के द्वारा बताया जाता है कि यही है जयमल और फत्ता, जिनके कारण चित्तौड़गढ़ दुर्ग अभी तक डटा रहा है। तो कहते हैं अकबर ने अपनी बंदूक संग्राम से, अपनी बंदूक संग्राम से गोली चलाई और जयमल फत्ता को, जयमल फत्ता के कहते हैं यह गोली पैर पर लगी और जयमल उसी समय क्या हो जाता है, घायल हो जाता है। इसी घायल अवस्था में जब घायल हो जाता है, दूसरे दिन जैसे ही युद्ध शुरू होता है, दूसरे दिन युद्ध शुरू होने के बाद दूसरे दिन युद्ध में लड़ना होगा, तो अब जयमल लड़े कैसे? कहते हैं जयमल का भतीजा, जयमल का भतीजा कौन था? यही वीर कल्लाजी। जयमल का, जयमल को अपने कंधों पर बिठा लेता है। तो कहते हैं जब ये युद्ध भूमि में पहुंचते हैं तो इतना बड़ा घमासान मचाते हैं वीर कल्लाजी और जयमल। कहते हैं बहुत सारी सेना का नुकसान कर दिया था मुस्लिम सेना का। तो कहते हैं अकबर ने जब देखा दूर से तो पूछ, पूछता है कि ये कौन है, तो ये बताया जाता है कि अकबर ने उपाधि दी कल्लाजी को, चार हाथों वाला लोक देवता प्रकट हो चुका है। तो इस समय कल्लाजी को उपाधि अकबर के द्वारा दी जाती है कि इस समय यहाँ सिसोदिया वंश में चार हाथों वाला लोक देवता कोई प्रकट हो चुका है। चार हाथों वाला तो कोई देवता ही हो सकता है, इसलिए इसे उपाधि मिली चार हाथों के देवता, और इन्हें कहा जाता है साथ में शेषनाग का अवतार। इसके बाद में दोस्तों बात करें नेक्स्ट इसके उपनाम की। उपनाम मिलते हैं दोस्तों इसके उपनाम या अन्य नाम केहर जी, कल्याण जी, कम धज, कम धन, ठीक है। इसके बाद में प्रमुख पीठ या मुख्य स्थल की बात करें, रनेला चित्तौड़गढ़ में वीर कल्लाजी की मुख्य पीठ मानी जाती है। वीर कल्लाजी की छतरी चित्तौड़गढ़ दुर्ग में बनी हुई है। दोस्तों क्वेश्चन किसी भी हिसाब से पूछा जा सकता है। मुख्य स्थल पूछा जाए रनेला चित्तौड़गढ़, छतरी पूछा जाए तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग। ये हो गया आपका वीर कल्लाजी। अब बात करेंगे दोस्तों हरिराम जी के बारे में। हरिराम जी जो आपने देखा होगा हर गांव में एक मंदिर बना होता है हरिराम जी का। इसके बाद में दोस्तों हरिराम जी, हरिराम जी के बारे में देखते हैं। हरिराम जी कौन थे? हरिराम जी का पिता था रामनारायण, माता चंदनी देवी। मुख्य स्थल है दोस्तों झोरड़ा नागौर में। हरिराम जी का मुख्य स्थल कहाँ है? झोरड़ा नागौर में। प्रतीक है इसकी सांप की बाम्बी व पद चिन्ह। दोस्तों हरिराम जी दूसरे लोक देवता हैं जिनके पद चिन्हों की या पगलिया की पूजा होती है। और एक लोक देवता पहले मैं आपको बता चुका हूँ रामदेव जी के बारे में जिनकी पूजा की जाती है। तो इनकी भी सांप की आकृति बनी होती है। गांव में एक चौक बना होता है, उसके नीचे एक सांप की बिंब की आकृति बनी होती है जो हरिराम जी का प्रतीक माना जाता है।
और इसके बाद में दोस्तों बात मान्यता में देखा जाए तो हरिराम जी को भी किसका देवता माना जाता है? सांपों का देवता माना जाता है। हरिराम जी के मुख्य मंदिर को हेलटा कहा जाता है। दोस्तों ध्यान रखना, हरिराम जी के मंदिर को क्या कहा जाता है? हेलटा कहा जाता है। जैसे रामदेव जी के मंदिर की बात करें तो देवरा कहा जाता है। रामदेव जी के मंदिर को देवरा कहा जाता है। गोगा जी के मंदिर को मैडी कहा जाता है। तेजा जी के मंदिर को थान कहा जाता है। पाबू जी के मंदिर को थान कहा जाता है। हरिराम जी के मंदिर को क्या कहा जाता है? हेलटा कहा जाता है। अपनी लोक देवियाँ पढ़ने वाले हैं। करणी माता के मंदिर को मठ कहा जाता है। इसके बाद में आई माता की बात करें तो उन्हें भडेर कहा जाता है। तो इस प्रकार से ये मंदिरों के नाम होते हैं, पूजा स्थल को बोला जाता है। बात करें दोस्तों हरिराम जी हो गए, इसके बाद में बात करें राव मल्लीनाथ जी। मल्लीनाथ जी में बात करें तो दोस्तों पिता ति, तिहाड़ जी या सलखा जी, माता जानी दे, पत्नी रूपा दे। मुख्य स्थल है दोस्तों तिलवाड़ा बाड़मेर में। राव मल्लीनाथ के नाम पर ही बाड़मेर परगने का नाम मालानी पड़ा था। मल, मल मल्लीनाथ ने सत्रह सौ तेरह सौ अठहत्तर ईस्वी में फिरोज शाह तुगलक के सेनापति निजामुद्दीन के साथ निजामुद्दीन को क्या किया था? परास्त किया था राव मल्लीनाथ जी। और दोस्तों इससे पहले वाला वीडियो जो मैंने बताया था तेजाजी के बारे में पढ़ाया था, सॉरी माफ़ी चाहूँगा, तेजाजी के मेले में मैंने बता दिया तेजाजी का जो मंदिर मेला होता है आय की दृष्टि सबसे बड़ा होता है। जब सबसे प्राचीन की बात की तो मैंने बताया देवनारायण जी का, लेकिन मल्लीनाथ जी का मेला है जो सबसे प्राचीन माना जाता है। इसके बाद में नेक्स्ट हम बात करेंगे लोक देवता तल्ली। यह है लोक देवता तल्लीनाथ जी। तल्लीनाथ जी में देखिए वास्तविक नाम गांगदेव राठौड़, पिता वीरमदेव राठौड़, गुरु जालंधरनाथ। तल्लीनाथ जी ने गौ रक्षार्थ मुस्लिमों से लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुए थे। मुख्य स्थल तल्लीनाथ जी का मुख्य स्थल कौन सा है? पांचोटा जालोर में। तल्लीनाथ जी का मुख्य स्थान कौन सा है दोस्तों? पांचोटा जालोर। इसके बाद में ओरण या बीट्स क्या होता है? यहाँ पर पांचोटा जालोर की जो जालोर की ये पांचोटा की पहाड़ियाँ हैं, वहाँ पर जो वृक्ष होते हैं, जंगली जो वृक्ष होते हैं, उनको नहीं काटा जाता, उन्हें बोला जाता है ओरण। किसी लोक देवता, देवी अथवा लोक संत के मुख्य स्थल के आसपास की संरक्षित भूमि यहाँ की धार्मिक मान्यताओं के अनुसार पेड़ पौधा काटना तथा फसल लेना वर्जित माना जाता है। और यह स्थल क्या कहलाता है दोस्तों? ओरण या जंगल वगैरह बोलते हैं अपने। यहाँ पर जो लोक देवता का जो स्थान होता है वहाँ पर वो पेड़ पौधे नहीं काटा जाता, इसलिए इसे ओरण कहा जाता है। इसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे मामा देव की। मामा देव, मामा देव कौन से लोक देवता होता है? तो ये होता है दोस्तों बरसात के लोक देवता। मामा देव कौन से लोक देवता? बरसात के लोक देवता। इनके प्रतीक के रूप में तोरण की पूजा की जाती है। इनके प्रतीक के रूप में किसकी पूजा होती है? तोरण की। इन्हें भैंसे की बलि दी जाती है। इन्हें किसकी बलि दी जाती है?
भैंसे की बलि दी जाती है। मामा देव की छतरी कुंभलगढ़ दुर्ग में है, जहाँ पर राणा कुंभा, आपको याद होगा, राणा कुंभा को राव उदा ने इसी कुंभलगढ़ दुर्ग में मामा देव कुंड में इसकी बलि दी थी, तो वहाँ पर मामा देव की छतरी बनी हुई है। भैंसे की बलि देकर मामा देव को खुश किया जाता है। बरसात के लोक देवता के रूप में मान्यता है। बात करें दोस्तों गौतमेश्वर बाबा या भूरिया बाबा की, गौतमेश्वर बाबा या फिर भूरिया बाबा मान्यता है सौर्य के इष्ट देवता या मीणा जाति के लोक देवता। मीणा समाज के लोग इनकी झूठी कसम नहीं खाते। इसके बाद में दोस्तों बात करें मुख्य स्थल की, गौतमेश्वर बाबा का मुख्य स्थल है अरनोद प्रतापगढ़ में। दोस्तों ध्यान रखना, गौतमेश्वर या भूरिया बाबा का औरनेद प्रतापगढ़ में। अन्य स्थल की बात कर में करें, गौतमेश्वर महादेव मंदिर सिरोही में। इसके बाद में नेक्स्ट लोक देवता रह गए दोस्तों वीर बीगा जी। वीर बीगा जी की बात करें, वीर बीगा जी है वो पिता मेहनदास, माता सुल्तानी, जन्म स्थान रीडी गांव बीकानेर। दोस्तों पूछा जा चुका है बीगा जी का जन्म स्थान कौन सा, रीडी गांव बीकानेर। जाट या जाखड़ समाज के, दोस्तों ध्यान रखना है, बीगा जी को जाखड़ समाज का कुल देवता माना जाता है। बीगा जी को किसका कुल देवता माना जाता है, जाखड़ समाज का कुल देवता माना जाता है। मुख्य स्थान की बात करें बीगा जी बीकानेर। इसके बाद में दोस्तों बात करें देव बाबा, देव बाबा ग्वालों के देवता, मुख्य स्थान नगला जहाज भरतपुर में। देव बाबा का मुख्य स्थान कौन सा है, नगला जहाज भरतपुर। और इसकी प्रथा है ग्वाला जिमन। भरतपुर में प्रचलित रीति रिवाज जिसके अनुसार पशुपालक जातियां ग्वालों का भोजन करवाती है। देव बाबा प्रमुख ग्वालों का देवता माना जाता है। इसके बाद में नेक्स्ट हम बात करेंगे दो जो बच गए उनकी। ये लोक देवता है दोस्तों झुंझार जी। झुंझार जी का जन्म स्थान है इमलोहा सीकर। झुंझार जी ने गो रक्षार्थ मुसलमानों से लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त की। मुख्य स्थान इसका है स्यालोदड़ा सीकर। झुंझार जी का मुख्य स्थान दोस्तों स्यालोदड़ा सीकर है। स्यालोदड़ा सीकर में दूल्हा दुल्हन के पांच प्रस्तर स्तंभ मिले हैं। लोक मान्यताओं के अनुसार दोस्तों यहाँ झुंझार जी की यहाँ पर कहते हैं पांच प्रस्तर स्तंभ मिले हैं। कहते हैं झुंझार जी के उस समय यहाँ पर कहते हैं बड़ा एक घमासान युद्ध हुआ था, उसमें पांच दूल्हा मारे गए थे और इसी कारण वहाँ पर आज वर्तमान में झुंझार जी की पूजा होती है। और वहाँ पर जो लोग जाते हैं झुंझार जी की यहाँ पर यहाँ पर जो जाते हैं मन्नत मांगते हैं, अगर अविवाहित है तो विवाह की मन्नत मांगता है। अगर कोई किसी व्यक्ति या किसी महिला को बच्चा नहीं है तो वो वहाँ पर जाकर मन्नत मांगी जाती है झुंझार जी के द्वारा और कहते हैं यहाँ पर मन्नतें पूरी भी की जाती है मान्यताओं के अनुसार। इसके बाद में दोस्तों बात करेंगे केसरिया कुंवर जी की। मान्यता है सांपों का देवता, आपने सुना होगा गोगा जी का पुत्र का नाम केसरिया कुंवर जी है। गोगा जी के पुत्र थे। सफ़ेद रंग की जो ध्वजा पहनाई जाती है गोगा जी के यहाँ पर चढ़ाई जाती है, वो सफ़ेद रंग की ध्वजा होती है, वो केसरिया कुंवर जी की होती है। इसके बाद हम बात करें मुख्य स्थल की तो ददरेवा चूरू में, क्योंकि गोगा जी का जन्म भी कहाँ हुआ था, ददरेवा चूरू में, तो केसरिया कुंवर जी का जन्म भी ददरेवा चूरा चूरू में हुआ था। इसके बाद हम बात करें रूपनाथ जी या झरड़ा बाबा।
रूपनाथ या बालकनाथ के रूप में पूजे जाने वाले पाबू जी के भतीजे थे एवं बूढ़ो जी के पुत्र थे। इन्होंने जिंद राव खिंची को मारकर, दोस्तों ये जिंद राव खिंची कौन था तो मैं आपको थोड़ा सा बता देना चाहूँगा। अगर आपने पाबू जी अभी तक नहीं देखा, अगर पाबू जी देखा होता तो आपको समझ में आ जाता। पिछले वीडियो में मैंने बताया था इससे पहले पाबू जी जो करवाया था उसमें कि पाबू जी की जो हत्या की गई थी वो जिंदराव खिंची से युद्ध लड़ते हुए पाबू जी वीरगति को प्राप्त हुए थे। और ये जिंदराव खिंची पाबूजी के बहनोई थे और इसी पाबूजी की हत्या का बदला लेता है कौन? रूपनाथ जी, जो पाबूजी का भतीजा था। इसने जिंदराव खिंची को मारकर अपने पिता व चाचा की मौत का बदला लिया था। दोस्तों मुख्य स्थल की बात करें, नोखा तहसील बीकानेर में, सिंहस्थल बीकानेर, कोलूमंड फलोदी तहसील जोधपुर, इनका रूपनाथ जी का मुख्य स्थान माना जाता है। और वर्तमान में रूपनाथ एचपी हिमाचल प्रदेश में बालकनाथ के रूप में पूजे जाते हैं। दोस्तों ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि रूपनाथ जी हिमाचल प्रदेश में किस नाम से पूजे जाते हैं, तो बालकनाथ के रूप में पूजे जाते हैं। बात करें दोस्तों डूंगजी व जवाहर जी की, ये डूंगजी और जवाहर जी भी अच्छे लोक देवता और क्रांतिवीर माने जाते हैं। डूंगजी और जवाहर जी, ये देखिए कौन थे, मुख्य स्थान इसका था पाटोदा सीकर, पाटोदा सीकर में इनका मुख्य स्थान डूंगजी और जवाहर जी का। ये राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन में डूंगजी, डूंगर सिंह डूंगरी व एवं जवाहर सिंह ने सक्रिय भागीदारी निभाई। ये अमीरों का धन लूटकर गरीबों में बांट देते थे। लोटिया जाट व करणा मीणा इनके प्रमुख सहयोगी रहे। दोस्तों ध्यान रखना है, डूंगजी व जवाहर जी क्रांति से संबंधित है। डूंगजी व जवाहर जी ऐसे वीर थे जो अमीरों को लूटकर, इनका धन लूटकर गरीबों में बांटते थे। और इन डूंगजी और जवाहर जी ऐसे वीर जो लोक देवता माने जाते हैं, कहते हैं इस इन्होंने नसीराबाद सैनिक छावनी है, नसीराबाद सैनिक छावनी थी, राजस्थान की क्रांति हम पढ़ेंगे उसमें नसीराबाद सैनिक छावनी थी। नसीराबाद छावनी को लूटने का जो गौरव प्राप्त था वो डूंगजी व जवाहर जी को ही था। कहते हैं नसीराबाद छावनी को जब डूंगजी और जवाहर जी ने लूटा था तो उस समय कहते हैं यहाँ से बावन हजार रुपये व पाँच सात घोड़े डूंगजी व जवाहर जी को यहाँ से मिले थे। इसके बाद में दोस्तों बात करेंगे वीर फत्ता जी की, और लोटे जाट व करणा मीणा इनके प्रमुख सहयोगी थे। ठीक है दोस्तों, बात करें वीर फत्ता जी की, तो वीर फत्ता जी कौन थे? जालोर जिले के लोक देवता थे, मुख्य स्थान सांथू जालोर में। हाकम जी कौन था? कंजर जाति के लोक देवता है। हाकम जी कौन है? कंजर जाति के लोग था, लोक देवता। कंजर जाति के लोग इन्हें शराब चढ़ाते हैं, जिसे हाकम राजा का प्याला कहा जाता है, और हाकम राजा का प्याला पीकर कोई भी झूठ नहीं बोलता। दोस्तों अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो सीधा क्वेश्चन पूछा जाएगा, कंजर जाति का लोक देवता कौन है? हाकम जी। बात करें दोस्तों कल्याण जी की, मान्यता है डिग्गीपुरी का राजा, डिग्गी कल्याण में, डिग्गी कल्याण टोंक में है मुख्य स्थान डिग्गी कल्याण टोंक। कल्याण जी के बारे में दोस्तों क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन बनता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुष्ठ रोग से पीड़ित व्यक्तियों का इलाज कहाँ होता है? कल्याण जी क्या होता है। कुष्ठ रोग से पीड़ित व्यक्ति का इलाज कल्याण जी का होता है। इसके बाद में दोस्तों बात करें पंद्राज, मुख्य स्थान पंद्राज जैसलमेर में। और इसके बाद में अंतिम जो लोक देवता है वह भोमिया जी, जो भूमि रक्षक देवता माना जाता है, जहाँ हर गांव में, गांव के बाहर भोमिया जी का अक्सर मंदिर बना होता है, जो भूमि रक्षक के देवता के रूप में प्रसिद्ध है। तो दोस्तों ये जो हमारी श्रृंखला चल रही थी लोक देवताओं की, वो आज हमने पूरी कर ली है। तो इसके साथ में बने रहने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल प्रेस करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अपने दोस्त का बागड़ी सर का आप हौसला बढ़ाएं और आपको अच्छी से अच्छी वीडियो आपको मिलती रहेगी। आपको सभी आपको जीके से संबंधित सारी वीडियो मैं आपको यहाँ करवाने वाला हूँ। तो प्लीज़ चैनल के साथ में बने रहिए और अपने साथ दोस्तों के साथ में इसे शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।